नवश्कार, संतुलित आहर के दूसरे वीडियो में हम शुरुआत करेंगे समोसे से समोसे को संतुलित करना सभी को आना चाहिए, बहुत जरूरी होता है मेरा नाम डॉक्टर आशिशारिया, MBBS, आज संतुलित आहर के बारे में ही बात करेंगे समोसे में जो होता है कार्भाइडेट, कैलोरी और फेट ये तिनों चीज ज़्यादा होती है और प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम और विटामिन्स कम होते हैं तो अगर हमने समोसा खा लिए है तो हमारे अगले आहार में जो चीज ज़ादा है उसे कम रखना है और जो चीज कम है उसे ज़ादा रखना है इसलिए एक समोज़ा खाने के बाκत अगले आहार में हमें एक रोटी कम करनी पड़ेगी और कुछ सलाद या फल लेना पड़ेंगे और कुछ चने लेने पड़ेंगे या दाल वाले चीज लेनी पड़ेगी जिससे कि फोर्टीन फाइवरो केल्शियम जो हमें कम मिला है वो बैलेंस हो जाए तो इस तरह से अगर कोई असंदुलित कहा ना खा लिया है तो उसे संदुलित किया जाता है लेकिन एक समोसे से अगर ज़्यादा हम खाते हैं दो समोसे कहते हैं तीन समोसे कहते हैं तो उसको संदुलित करना मुश्किल रहेगा संतुलेत अहार का परिवाशा है वह यह है कि ऐसा भोजन जिसमें सारे पोस्टिक तत्व जाएं और सही मात्रा में हो जो हमारे स्वास्त के लिए ज़रूरी है तो इसके लिए जानना जरूरी है कि कौन-कौन से पोस्टिक तत्व होते हैं पोस्टिक हमारे हैं तो जाता है यहां जैब हम जरूरी है जोमातरा में रहे स्ट ही ज दो बहुता है यहे ज़रूरी होते हैं कम मातरा में चाहिए रहे लिए नहीं जरूरी होते हैं दूसरा क्लासिफिकेशन होता है इसे पोस्ट इक दब जो केलोरी देते हैं और जो केलोरी नहीं देते हैं तो प्रोटीन और यहंण हम तनी चीज hard थेख एफ्अच आइम और विटामिन मिन्डरानज़ और फाइबर्स पानी यह हमें केलोरी नहीं देते हैं तो जो पोस्टिक तत्व में केलोरी नहीं देते हैं वो भी होना जरूरी है और जो पोस्टिक केलोरी देते हैं वो भी जरूरी है दोनों ही जरूरी होते हैं तो इतना हमें समझना जरूरी है कि मात्रा सब की पोस्टिक त आफ देकिंग, थैक्यू